28 October, low pressure area formation हुआ है South-East, Adjourning South-East Bay of Bengal area में 22nd October का आसपास दिप्रेशन में इन्टिसिफिकेशन होने का चांसेस है West Central Bay of Bengal एरिया में इसका movement हमारा 22nd warning तक West Northwest रहेगा initially उसका बाद gradually recurve बनने का चांसेस है North-North East तौर्ड तौर्स मंगलदेश कोस्ट अभी इसका प्रोभाब में हमारा main warning जो है अभी fisherman के लिए है fisherman को 22nd से deep sea area में West Central Bay of Bengal का deep sea area में जाने के लिए मना है 23rd से West Central Adjoining North Bay of Bengal अरिया में जाने के लिए मना है और हमारा along and off Puriusha Coast का May 24th October से जाने के लिए मना है तो Fisherman अभी जो deep sea area में है उनको 22nd तप Coast में वापशाना के लिए कहा गया है और इसका प्रोभाब में हमारा बारिश का जो forecast है अभी आगला तीन दिन में तो बारिश ड्राई ही रहेगा शावी जागा में उरिशा में मुस्ली ड्राई होदा रहना का चांसिस है फिर 23rd में Coastal विशका डिस्टिक्स में कुछ-कुछ ताना पर हलका से मुध्धम बारिश और अजनिंग इंटिरियर का डिस्टिक्स जैसा केउन जार, मुईरभान, जोंगूल, धेनकेनाल, कंदमाल, राइगरा, कुरापूर्ट, मलकानगिरी इसमें एक-दो जागा करके हलका से मुध्धम बारिश होने का चांसिस है रेस्ट विश्ट अनुषका डिस्टिक्स में ड्राइव दर रहने का चांसिस है ट्वेंटी धार्ड में 24th में जो है, 24th और 25th में भी हमारा Coastal विशका डिस्टिक्स में मेनी प्रिशस में हलका से मुध्धम बारिश का पसेबिलिटी है अज्जोइनिंग इंटिरियर का कुछ डिस्टिक्स में कुछ-कुछ ताना पार बाकी डिस्टिक्स में एक-दो जागा में बारिश हो सकता है मिलली Coastal विशकाई बारिश का प्रभाब रहने का चांसेस है भुबनेश्टर सीटी में जो है भुबनेश्टर सीटी में अभी आगला तीन दिने में तो ड्राइएद रहेगा भुबनेश्टर सीटी में भी 23rd से 25th का अक्टोबर का बीच में बारिश का पासिबिलिटी है भुबनेश्टर सीटी में जो है